हेलो दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी क्लास। आज की क्लास में हम करेंगे इंपॉर्टेंट टॉपिक जिससे रिलेटेड क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं। आज हम करेंगे प्रमुख युद्ध अभ्यास जो 2023 तक अब तक जो अभ्यास हुए हैं, इसमें हम देखेंगे कि कौन-कौन से देश जो है इस युद्ध अभ्यास में शामिल होते हैं, इनका आयोजन कहाँ-कहाँ हुआ है और इनका कौन सा संस्करण चल रहा है, ये सब देखेंगे। और कौन-कौन से देशों की जो सेना है इनमें शामिल हुई है। वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में पूछा जाता है इनसे क्वेश्चन। और जो एक्सरसाइज इंडिया में हुई है वो इम्पोर्टेंट है, उसको याद करना ही करना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास कोंकण 2023 भारत और किस देश की सेना के बीच आयोजित हुआ था? तो ये कोंकण जो है किस किस देश की सेना के बीच में होता है? एक तो भारत है और कौन सा देश है? तो इसका आंसर है क्या होगा? A Vietnam, B Japan, C Britain और डी सिंगापुर। तो क्या है इसका आंसर? ये किसके बीच में होता है कोंकण? तो ये हुआ है भारत और ब्रिटेन की सेना के बीच में आयोजित हुआ है। और इसका आयोजन कहाँ हुआ है? ये अरब सागर में हुआ है। कहाँ हुआ है कोंकण का आयोजन? अरब सागर में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। द्विवार्षिक प्रशिक्षण अभ्यास दस्तलिक 2023 भारत और किस देश की सेना के बीच में शुरू हुआ है? जो दस्तलिक है वो किन किस देश की सेना के बीच में होता है? भारत और कौन सा देश है दूसरा? तो A उज, Uzbekistan, B Vietnam, C Indonesia और डी कजाकिस्तान। तो दस्तलिक किन के बीच में होता है? भारत और उज्बेकिस्तान के बीच बीच में होता है। जो भारत और उज्बेकिस्तान की जो सेना है इसके बीच में ये होता है युद्ध अभ्यास। और इसका आयोजन है जो कहाँ हुआ है? ये पिथौरागढ़ उत्तराखंड में हुआ है। उत्तराखंड में हुआ है। कहाँ हुआ है? भारत में इसका आयोजन किया गया है। कहाँ? पिथौरागढ़। और कौन सा संस्करण है इसका दस्तलिक का? ये फोर्थ संस्करण है। और शामिल सेना थल सेना इसमें शामिल होती है। नेक्स्ट देखते हैं, संयुक्त संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास धर्म गोर्जियन 2023 भारत और किस देश की सेना के बीच में आयोजित हुआ है? जो दो धर्म गोर्जियन है वो कौन कौन से देशों की सेना के बीच में आयोजित होता है? A Kyrgyzstan, B Japan, C Oman और डी अमेरिका। तो ये किन के किन देशों के बीच में होता है ये? तो ये जापान और भारत के बीच में होता है। कौन सा देश है दूसरा? जापान है। और आयोजन कहाँ हुआ है इसका? ये जापान में हुआ है। कौन सा संस्करण था इसका? चौथा संस्करण था। कहाँ आयोजन किया गया है धर्म गोर्जियन का? जापान में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, भारतीय नौसेना ने अपतटीय सुरक्षा अभ्यास प्रस्थान का आयोजन कहाँ किया है? तो जो प्रस्थान है वो कौन करती है? ये भारतीय नौसेना करती है। और कहाँ किया है इसका आयोजन? A Bengaluru, B Mumbai, C Thiruvananthapuram और डी चेन्नई। तो कहाँ हुआ है प्रस्थान का आयोजन? ये किया गया है मुंबई में। कौन सी सेना करती है? नौसेना ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है।
पहला संयुक्त सैन्य अभ्यास फ्रिंजेक्स दो तेईस भारत और किस देश की सेना के बीच आयोजित हुआ है? जो फ्रिंजेक्स है 2023 वो किसके बीच में हुआ है? कौन कौन से देशों की सेना के बीच में हुआ है? तो A Britain, B France, C Italy और डी जर्मनी। तो भारत और कौन सा देश की सेना ने भाग लिया था इसमें? ये फ्रांस की सेना ने भाग लिया था। कौन सा है? फ्रिंजेक्स है, फ्रिंज से फ्रांस और India. Fringex Indo France joint military exercise. क्या है फ्रिंजेक्स की फुल फॉर्म? ये है इंडो इंडिया और फ्रांस जॉइंट military exercise है। आयोजन कहाँ हुआ है इसका? केरल में हुआ है, केरल के तिरुवनंतपुरम में हुआ है। इंडिया में जो जो आयोजन होते हैं इंपॉर्टेंट है, सारे याद रखने हैं। तो कौन सा इसका फ्रिंजेक्स का आयोजन कहाँ हुआ है? तिरुवनंतपुरम में हुआ है। संस्करण कौन सा है इसका? पहला संस्करण है। नेक्स्ट देखते हैं, संयुक्त नौसैन्य अभ्यास वरुण 2023 भारत और किस देश की सेना के बीच में आयोजित हुआ है? तो जो है वरुण अभ्यास है वो कौन कौन से देशों की सेना के बीच में होता है? तो A Germany, B France, C मिस्र और डी ओमान। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है वरुण जो है भारत और फ्रांस की नौसेना के बीच में आयोजित होने वाला अभ्यास है। आयोजन स्थल क्या है इसका? ये हिंद महासागर में हुआ है। जो वरुण का आयोजन है, वरुण का कहाँ हुआ है इसका आयोजन? ये हिंद महासागर में किया गया था ये एक्सरसाइज। संस्करण कौन सा था? 21वां संस्करण था। नेक्स्ट देखते हैं, भारत और किस देश की नौसेना के बीच में जाइमेक्स 2022 नामक द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास आयोजित किया गया है? जाइमेक्स 22 का जो आयोजन है वह कौन कौन सी देशों की सेना के बीच में होता है? A America, B Japan, C Oman और डी ऑस्ट्रेलिया। तो कौन सा देश है दूसरा देश? भारत और ये जापान के बीच में होने वाला अभ्यास है। जाइमेक्स यानी जापान इंडिया मैरीटाइम एक्सरसाइज। आयोजन स्थल क्या है? बंगाल की खाड़ी में इसका आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त विशेष बल अभ्यास गरुड़ शक्ति 2022 भारत और किस देश की सेना के बीच में आयोजित हुआ? जो गरुड़ शक्ति है वो कौन कौन से देशों के बीच में होता है? एक तो भारत है, दूसरा कौन सा है? A Indonesia, B America, C Denmark और डी बांग्लादेश। तो गरुड़ शक्ति है वो कौन से देशों की सेना के बीच में होता है? एक तो भारत और दूसरा इंडोनेशिया। कौन है? <clears throat> भारत और इंडोनेशिया। आयोजन स्थल कहाँ है? इंडोनेशिया में इसका आयोजन किया गया और संस्करण कौन सा था? आठवां संस्करण था। किसका? गरुड़ शक्ति 2022 कौन सा संस्करण था? ये आठवां संस्करण था। नेक्स्ट है।
संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास सूर्य किरण 16 भारत और किस देश की सेना के बीच आयोजित हुआ? जो सूर्य किरण 16 है, भारत और दूसरा देश कौन सा था इसमें शामिल होने वाला? A Sri Lanka, B Nepal, C Oman और डी जापान। तो कौन कौन से देशों के बीच में होता है ये सूर्य किरण? भारत और नेपाल के बीच में होने वाला अभ्यास है। आयोजन स्थल क्या था? ये नेपाल आर्मी बैटल स्कूल सालझड़ी नेपाल में इसका आयोजन किया गया। सूर्य किरण का आयोजन कहाँ किया गया? नेपाल में किया गया। संस्करण कौन सा था? सिक्सटीनवा इसका संस्करण था। नेक्स्ट है, बोल्ड कुरुक्षेत्र अभ्यास भारत और किस देश की नौसेना के बीच में आयोजित हुआ? तो जो बोल्ड कुरुक्षेत्र है वह कौन कौन से देशों के बीच में होता है? तो A Singapore, B Australia, C Canada और डी जापान। तो इसका आंसर क्या है? ये सिंगापुर और भारत के बीच में होने वाला नौसेना अभ्यास है। आयोजन तिथि क्या थी? 6 से 13 मार्च थी। और आयोजन स्थल कहाँ था? ये जोधपुर मिलिट्री स्टेशन। कहाँ हुआ है इसका आयोजन? जोधपुर में हुआ है, इंडिया में हुआ है। इंपॉर्टेंट है। कौन सा है? बोल्ड कुरुक्षेत्र अभ्यास किन किन देशों के बीच में होता है? भारत और सिंगापुर की नौसेनाओं के बीच में आयोजित हुआ है। आयोजन स्थल कहाँ है? जोधपुर मिलिट्री स्टेशन जोधपुर में हुआ है। संस्करण कौन सा था? ये इसका थर्टीन संस्करण था। कौन सा? तेरहवा संस्करण था। नेक्स्ट है, कोप इंडिया लड़ाकू प्रशिक्षण अभ्यास भारत और किस देश की सेना के बीच में आयोजित हुआ? जो कोप इंडिया है वो कौन कौन से देशों के बीच में होता है? भारत और A Denmark, B Poland, C Britain और डी अमेरिका। तो कोप इंडिया है वो भारत और अमेरिका की सेना के बीच में होने वाला अभ्यास है। आयोजन स्थल क्या था इसका? कलाईकुड़ा एयरबेस पश्चिम बंगाल में। कहाँ हुआ है इसका अभ्यास? पश्चिम बंगाल में हुआ है, ये भी इंडिया में हुआ है, तो इम्पोर्टेंट है। शामिल विमान कौन कौन सा था? एफ फिफ्टीन स्ट्राइक जो कि अमेरिका का था और सुखोई थर्टीन एम के ये भारत का था। नेक्स्ट है, शामिल सेना क्या कौन कौन सी है? ये वायु सेना इसमें शामिल होती है। कोप इंडिया में कौन सी सेना शामिल होती है? वायु सेना शामिल होती है। और कौन कौन से देशों के बीच में होता है? अमेरिका और भारत के बीच में होता है। और कहाँ हुआ है इस बार इसका आयोजन? ये पश्चिम बंगाल में हुआ है। नेक्स्ट है, शिन्यू मैत्री अभ्यास भारत और किस देश की वायुसेना के बीच में आयोजित हुआ? शिन्यू मैत्री अभ्यास भारत और किस देश की वायुसेना के बीच में हुआ है? तो A Singapore, B Japan, C Italy और डी अमेरिका। तो शिन्यू मैत्री जो है भारत और जापान की जो है वायुसेना के बीच में होने वाला अभ्यास है। शामिल सेना कौन सी है? भारतीय वायुसेना और जापान की एयर सेल्फ डिफेंस फोर्स जो है इसमें शामिल होती है। और आयोजन कहाँ हुआ है? कोमात्सु जापान में जो है इसका आयोजन किया गया है। जो शिन्यू मैत्री इसका आयोजन कहाँ हुआ है? जापान में हुआ है। और कौन कौन से देश शामिल होते हैं? भारत और जापान की वायुसेना इसमें शामिल होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास स्लीनेक्स 2023 भारत और किस देश की नौसेना के बीच में आयोजित हुआ है? जो स्लीनेक्स है वो कौन कौन से देश की सेना के बीच में आयोजित होता है? एक तो भारत है, दूसरा A Denmark, B Japan, C Sri Lanka और डी इजराइल। तो कौन सा देश है इसमें? स्लीनेक्स में श्रीलंका है। श्रीलंका और इंडिया की नौसेना के बीच में होने वाला ये अभ्यास है। स्लीनेक्स की फुल फॉर्म होती है श्रीलंका इंडिया नेवल एक्सरसाइज, यानी नेवी की जो है एक्सरसाइज है ये। आयोजन स्थल कहाँ है? कोलंबो, श्रीलंका में इसका आयोजन किया गया। और संस्करण कौन सा था इसका? ये दसवां संस्करण था। भारतीय नौसेना का प्रतिनिधित्व किसने किया था? आईएनएस किल्टन और आईएनएस सावित्री जो है इसमें शामिल हुए थे। नेक्स्ट है, पहला सैन्य अभ्यास चक्रवात वन या साइक्लोन वन भारत और किस देश की सुरक्षा बल के बीच में आयोजित हुआ? तो कौन से देशों के बीच में हुआ ये? एक तो भारत और दूसरा कौन सा था? ब्रिटेन, फ्रांस, इटली और मिस्र। तो कौन सा देश था इसमें? मिस्र शामिल हुआ था। आयोजन स्थल कौन सा है? ये राजस्थान है। और संस्करण कौन सा है? पहला संस्करण है इसका। नेक्स्ट है, बहुपक्षीय समुद्री अभ्यास ला परोस का तीसरा संस्करण कहाँ आयोजित हुआ था? जो ला परोस है इसका तीसरा संस्करण कहाँ आयोजित हुआ? ए हिंद महासागर, बी अरब सागर, सी अटलांटिका और डी प्रशांत महासागर। तो कहाँ हुआ है बहुपक्षीय जो समुद्री अभ्यास ला परोस है उसका संस्करण कहाँ आयोजित हुआ? तो ये हिंद महासागर में इसका आयोजन किया गया। नेक्स्ट है, पहली बार मालाबार बहुपक्षीय नौसेना अभ्यास 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो कौन सा करेगा? A Australia, B Japan, C Bharat और डी अमेरिका। तो कौन सा करेगा? ये ऑस्ट्रेलिया इसकी मेजबानी करेगा। 2023 का कौन सा है? मालाबार बहुपक्षीय नौसेना अभ्यास है। ये एक बहुपक्षीय वार है या अभ्यास है, गेम नौसैनिक अभ्यास है जिसे उन्नीस सौ बानवे में शुरू किया गया था। किसको? ये जो है मालाबार बहुपक्षीय है, इसको कब शुरू किया गया था? ये उन्नीस सौ बानवे में इसको शुरू किया गया था। संस्करण कौन सा है इसका? सत्ताईसवां संस्करण है इस बार का। नेक्स्ट है, पहली बार परमाणु रासायनिक व जैविक आतंकी हमलों से बचने के लिए भारत और किस देश की सेना के बीच में तर्कस अभ्यास आयोजित हुआ? तो जो तर्कस अभ्यास है वह कौन कौन से देशों के बीच में होता है? A America, B Japan, C रूस और डी ऑस्ट्रेलिया। तो भारत और अमेरिका के बीच में ये अभ्यास होता है। कौन सा है? तर्कस है। शामिल सेना कौन सी है? भारतीय ब्लैक कैट कमांडोज और अमेरिकी स्पेशल ऑपरेशन फोर्स इसमें शामिल होती है। कौन से देश है? भारत और अमेरिका की सेना इसमें शामिल होती है। आयोजन स्थल कहाँ है? चेन्नई, इंडिया में हुआ है इसका। इंपॉर्टेंट है, कहाँ हुआ है? चेन्नई में हुआ है। कौन सा है? तर्कस है, भारत और अमेरिका के बीच में हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विपक्षीय अभ्यास नसीम अल बहर 2022 भारत और किस देश की नौसेना के बीच में आयोजित हुआ है? तो नसीम अल बहर है, ऐसा नाम आता है तो कौन सी देश है? ये ओमान के बीच में, भारत और ओमान की सेना के बीच में ये होता है। आयोजन स्थल कहाँ है? ओमान तट पे इसका आयोजन किया गया है। संस्करण कौन सा था? थर्टीन था। शामिल भारतीय नौसेना जहाज़ कौन सा है इसमें? आईएनएस त्रिकांड और आईएनएस सुमित्रा और समुद्री गश्ती विमान डोर्नियर इसमें शामिल हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त सैन्य अभ्यास काजिंद 22 भारत और किस देश की सेना के बीच में आयोजित हुआ? जो काजिंद है वो कौन कौन सी देश की सेना के बीच में आयोजित होता है? A Vietnam, B Belgium, C Indonesia और डी कजाकिस्तान। तो ये जो काजिंद है वो इंडिया और कजाकिस्तान की सेना के बीच में आयोजित होता है। काजिंद कजा, कजाकिस्तान और इंडिया, इंडिया इंद से इंडिया इससे। आयोजन स्थल कहाँ है उसका? उमरोई मेघालय में जो इसका आयोजन हुआ है। कजा, कजा काजिंद का जो है कहाँ आयोजन हुआ है? ये मेघालय इंडिया में इसका आयोजन हुआ है। इंपॉर्टेंट है। संस्करण कौन सा था? सिक्स संस्करण था। नेक्स्ट है, सीमा पार से चल रही आतंकी गतिविधियों पर नजर रखने के लिए किस सुरक्षा बल ने एक विशेष युद्ध अभ्यास ops alert alert ops alert शुरू किया है? ओपीएस अलर्ट जो शुरू किसने किया है? A RPSC, B BSF, C CRPF और डी है जो आईटीबीपी। किसने शुरू किया है ये? ये बीएसएफ ने शुरू किया है। कौन सा? Ops alert. BSF border security force. क्या है बीएसएफ की full form? Border security force है। बीएसएफ की स्थापना कब होती है? एक दिसंबर 1965 में इसकी स्थापना होती है। मुख्यालय कहाँ है इसका? बीएसएफ का ये नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। नेक्स्ट है, भारत और किस देश की सेना के बीच में संयुक्त विशेष बल अभ्यास खंजर 2022 का आयोजन हुआ? जो खंजर अभ्यास है वो किन देशों के बीच में होता है? A Kyrgyzstan, B Oman, C Bangladesh और डी तुर्कमेनिस्तान। तो जो खंजर है वह भारत और किर्गिस्तान की सेना के बीच में आयोजित होने वाला अभ्यास है। तो इसका आयोजन स्थल कहाँ है? बकलो है जो कि हिमाचल प्रदेश में है। कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में। खंजर 2022 संस्करण कौन सा था? नौवां संस्करण था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विपक्षीय हवाई अभ्यास वीर गार्जियन 2023 भारतीय वायुसेना और किस देश की वायुसेना के बीच में आयोजित हुआ? तो वीर गार्जियन है वो कौन कौन से देशों के बीच में होता है? भारत और A America, B Japan, C Germany और डी थाईलैंड। तो भारत और जो है जापान की सेना के बीच में होने वाला अभ्यास है। कौन सा? वीर गार्जियन। आयोजन स्थल क्या है? जापान है। संस्करण कौन सा इसका? पहला संस्करण है। नेक्स्ट है।
द्विपक्षीय अभ्यास स्लिम सिमबैक्स है, ये सिमबैक्स 2022 भारत और किस देश की नौसेना के बीच आयोजित हुआ है? जो सिमबैक्स है वो कौन कौन से देशों के बीच में होता है? A Singapore, B America, C Japan और डी इजराइल। तो भारत और सिंगापुर के बीच में होता है सिमबैक्स है। सिमबैक्स है तो सिमबैक्स की फुल फॉर्म क्या है? Singapore India maritime military bilateral exercise. क्या है? बाइलेटरल एक्सरसाइज है। Singapore India maritime bilateral exercise इसकी फुल फॉर्म है। इससे ही याद हो जाएगा सिम्बेक्स क्या है, सिंगापुर और इंडिया के बीच में होने वाला अभ्यास है। आयोजन स्थल क्या है? विशाखापत्तनम बंदरगाह चरण और बंगाल की खाड़ी में इसका आयोजन हुआ है। कहाँ है? विशाखापट्टनम और बंगाल की खाड़ी में इसका आयोजन किया गया। किसका? सिम्बेक्स का। नेक्स्ट है, भारतीय नौसेना ने सबसे बड़े द्विवार्षिक समुद्री अभ्यास जो ये ट्रोपेक्स 2023 कहाँ आयोजन किया था? जो ट्रोपेक्स का आयोजन कहाँ किया गया है? ए प्रशांत महासागर, बी अरब सागर, सी हिंद महासागर और डी बंगाल की खाड़ी। जो नौसेना ने जो ये आयोजन किया है ट्रोपेक्स का, कहाँ किया है? अरब सागर में किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त सैन्य अभ्यास हरिमो शक्ति 2022 भारत और किस देश की सेना के बीच में आयोजन हुआ? तो A Malaysia, B Thailand, C Vietnam और डी बांग्लादेश। तो जो हरिमो शक्ति है इसका आयोजन कौन से देशों के बीच में हुआ है? एक तो भारत है और दूसरा मलेशिया की सेना के बीच में इसका आयोजन हुआ है। आयोजन कहाँ हुआ है? मलेशिया में हुआ है। संस्करण कौन सा है? सातवां इसका संस्करण था। नेक्स्ट है, संयुक्त नौसैन्य अभ्यास मोसी सेकंड किन देशों के बीच आयोजित हुआ? जो मोसी टू है इसका आयोजन जो है कौन से देशों के बीच में हुआ? ए रूस, चीन, दक्षिण अफ्रीका, बी भारत, जापान और अमेरिका, सी अमेरिका, बांग्लादेश और जापान, डी इजराइल, जापान और जर्मनी। तो कौन कौन से देशों के बीच में जो मोसी सेकंड जो युद्ध अभ्यास है जो नौसेना करती है कौन कौन से देशों के बीच में हुआ? ये रूस है, चीन है और दक्षिणी अफ्रीका है। आयोजन स्थल क्या है? हिंद महासागर में इसका आयोजन किया गया मोसी सेकंड का। नेक्स्ट है, द्विपक्षीय अभ्यास अग्नि वॉरियर भारत और किस देश की सेना के बीच में आयोजित हुआ? जो अग्नि वॉरियर युद्ध अभ्यास है वो कौन कौन से देशों के बीच में होता है? A Singapore, B Japan, C Denmark और डी वियतनाम। तो भारत और सिंगापुर की सेना के बीच में जो ये आयोजित किया जाता है, कौन सा? अग्नि वॉरियर। आयोजन स्थल क्या है? देवलाली महाराष्ट्र में जो इसका आयोजन किया गया है। संस्करण कौन सा था? बारहवां संस्करण है। नेक्स्ट है।
द्विपक्षीय वायुसेना अभ्यास गरुड़ 2022 भारत और किस देश की वायुसेना के बीच में आयोजित हुआ? जो गरुड़ है, गरुड़ 2022 का आयोजन है वो कौन-कौन से देशों के बीच में होता है? A Germany, B France, C Japan और डी ब्रिटेन। तो जो गरुड़ है वो भारत और फ्रांस की सेना के बीच में आयोजित होने वाला अभ्यास है। आयोजन स्थल क्या है? जोधपुर, राजस्थान में इसका आयोजन किया गया। संस्करण कौन सा था? सातवां था। तो जो गरुड़ है कौन कौन से देश है? भारत और फ्रांस इसमें शामिल होते हैं। कौन सी सेना है? वायुसेना शामिल होती है। नेक्स्ट है, बहुराष्ट्रीय अभ्यास सी ड्रैगन 2022 किन छह देशों के बीच में आयोजित हुआ? तो कौन से छह देश थे वो? इसका आंसर है ए, जो कि है यूएसए है, ऑस्ट्रेलिया है, कनाडा है, भारत है, जापान है और दक्षिणी कोरिया है। ये छह देश इसमें शामिल होता है। कौन सा? सी ड्रैगन में। आयोजन कहाँ हुआ था इसका? गुआम, जो कि पश्चिम प्रशांत महासागर में इसका आयोजन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, बहुराष्ट्रीय अभ्यास ओरियन 2023 की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? तो A Germany, B France, C Britain और डी इटली। तो कौन सा देश कर रहा है बहुराष्ट्रीय अभ्यास ओरियन का आयोजन या इसका मेजबानी, मेजबानी कौन सा देश है? तो ये है फ्रांस में जो है इसका आयोजन हो रहा है ओरियन 2023 का। शामिल देश कौन कौन से हैं? भारत है, अमेरिका, फ्रांस और नाटो देश और अन्य सदस्य सहयोगी देश इसमें भाग ले रहे हैं। भारत की तरफ से कौन शामिल हो रहा है? जो विमान राफेल है वो इसमें शामिल हो रहा है। Thank you दोस्तों, ये आज का हमारा वीडियो था। ये आपको कैसा लगा कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.